हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये जानेंगे कि Antibiotic resistance क्या होता है, इसके कारण क्या है और इसको फ्यूचर में ना हो इसके लिए हम कौन-कौन से उपाय ले सकते हैं और साथ ही कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास कुमार, आप देख रहे हैं फार्मेसी दुनिया। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं हेल्थ से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। दोस्तों, Antibiotic resistance, Antibiotic resistance का मतलब होता है दोस्तों कि हम एंटीबायोटिक बनाते क्यों हैं, पहले ये समझ लेते हैं। एंटीबायोटिक हम बनाते हैं किसी बैक्टीरिया से लड़ने के लिए। अगर हमारे शरीर में किसी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है तो उस इन्फेक्शन से ट्रीट होने के लिए हम एंटीबायोटिक बनाते हैं। एक तरीके का ये केमिकल सब्सटेंस होता है जो हमारे शरीर में जाता है और स्पेसिफिक बैक्टीरिया से फाइट करता है। और रेजिस्टेंस का दोस्तों मतलब ये होता है कि वो बैक्टीरिया द्वारा एक इम्यून पावर डेवलप कर लेना, ताकि उस मेडिसिन, जो मेडिसिन बनाया गया उस बैक्टीरिया के लिए, वो मेडिसिन बैक्टीरिया पे अफेक्ट नहीं करता। दोस्तों, अब यहाँ पे हम कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं कि Antibiotic resistance होता क्या है। दोस्तों, जैसे कि हमें नॉर्मल कॉमन कोल्ड होता है या फिर स्वाइन फ्लू जैसे H one N one virus की वजह से होता है, कॉमन कोल्ड हमारे राइनो वायरस की वजह से होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम नॉर्मली जाते हैं फार्मेसी में या फिर किसी झोला छाप डॉक्टर के पास, वहाँ से हम क्या करते हैं कि मेडिसिन ले लेते हैं, जबकि इसके लिए मेडिसिन लेने की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन होते हैं और ये वैसे भी दो तीन दिन में सीजनल चेंज की वजह से होता है, तो दो तीन दिन में वैसे भी ये ठीक हो जाते हैं। तो यहाँ पे क्या आता है कि हम अनयूज मतलब हायर डोज ऑफ कहा जाए तो ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक लेते हैं, या फिर जो लोग जैसे डॉक्टर ने किसी प्रकार की एंटीबायोटिक को सजेस्ट किया हो, तो वहाँ पे क्या होता है कि डॉक्टर ने दिया पाँच दिन का या दस दिन का, तो हम वहाँ पे दो दिन या तीन दिन खाते खाते हैं और कुछ बैक्टीरिया हमारे शरीर में मर जाते हैं, तो जो जिसकी वजह से हमें अच्छा फील होता है तो हम छोड़ देते हैं। तो बाद में क्या होता है, वो बैक्टीरिया कुछ बच जाते हैं तो वो रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेते हैं उस पर्टिकुलर एंटीबायोटिक के प्रति। तो यहाँ पे दिक्कत ये हो जाती है दोस्तों कि अगर उस बैक्टीरिया से अगर किसी और को इन्फेक्शन फैलता है या फिर फ्यूचर में उस, उस उसी बैक्टीरिया से हमें इन्फेक्शन होता है, तो वो पर्टिकुलर दवाई उस काम में नहीं आता। ऐसे करते करते बहुत सारे ड्रग्स रेजिस्ट हो जाते हैं, तो जिसको super bug भी कहा जाता है। super bug का मतलब होता है दोस्तों कि एक दवाई बनाई गई फाइट करने के लिए किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया से, वो दवाई रेजिस्टेंस हो गया, फिर वो बैक्टीरिया उस दवाई से रेजिस्टेंस हो गया, फिर दूसरी दवाई बनाई गई सेम बैक्टीरिया से मारने के लिए, पर फिर वो भी रेजिस्टेंस हो गया। तो ऐसे करते करते मल्टीपल दवाई बनाई गई, मल्टीपल एंटीबायोटिक बनाए गए किसी पर्टिकुलर बैक्टीरिया को मारने के लिए, बट वहाँ पे सारे बैक्टीरिया जो दवाइयाँ हैं वो फेल हो जाती है उस बैक्टीरिया को मारने के लिए। तो यहाँ पे बोलते हैं इसको super bug. दोस्तों, आइए हम कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि आखिर ये होता कैसे है।
दोस्तों, आप सभी ने सुना होगा पेनिसिलिन के बारे में। पेनिसिलिन Antibiotic 1928 में इसकी आविष्कार हुई थी। उसके बाद इसको मेडिकल लाइन में बहुत बड़ा अचीवमेंट माना गया था, क्योंकि पहले के टाइम पे दोस्तों जिसको भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता था तो वो सही नहीं हो पाता था और उसको बचाना बहुत मुश्किल हो जाता था। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि उस टाइम पे पेनिसिलिन देने के बाद वो ईजिली लोग जो जो क्यूरेबल नहीं थे वो बचने लग गए। हो गया तो उसमें धीरे धीरे क्या हुआ कि लोगों ने सेल्फ मेडिकेशन करना भी शुरू कर दिया। कुछ आ, कुछ लोग प्रॉपर डोज नहीं ले रहे थे, कुछ बीच में ही डोज छोड़ना शुरू कर दिया था लोगों ने। तो धीरे धीरे करके एक बैक्टीरिया जैसे स्टेफाइलोकोकस ऑरिस नामक एक बैक्टीरिया होता है जो हमारे शरीर में इन्फेक्शन फैलाता है। तो 1928 में इसका आविष्कार हुआ था पेनिसिलिन का, और ये 1940 और 41 के दशक में ये रेजिस्टेंस क्रिएट कर लिया स्टेफाइलोकोकस ऑरिस के नाम से नामक एक बैक्टीरिया होता है। तो दोस्तों अब यहाँ पे क्या हो रहा है, और दूसरी एग्जांपल है तो आप सभी ने देखा होगा कि दोस्तों ट्यूबरकुलोसिस, जिसे हम टीबी भी बोलते हैं, टीबी के केस में क्या होता है, अब 2016 के अगर डब्ल्यू एच ओ का आंकड़ा उठाया जाए तो वर्ल्ड में चार लाख नब्बे हज़ार केसेस थे multi drug resistance TB tuberculosis. यानी कि दोस्तों जो जो ट्यूबरकुलोसिस, जो बैक्टीरिया है ट्यूबरकुलोसिस का, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुली, उसने अपने आप को इतना ज़्यादा म्यूटेट कर लिया था, अपने आप को इतना ढाल लिया था, इतना रेजिस्टेंस करने की पावर गेन कर ली थी कि चार लाख नब्बे हज़ार लोग ऐसे थे जिनमें वो किसी भी बैक्टीरियल मेडिसिन दिया जाता था, antibiotic medicine, वो असर नहीं कर रहे थे। फिर उनमें से जो डब्ल्यू एच ओ का आंकड़ा मैं बता रहा हूँ, उनमें से एक लाख दस हज़ार ऐसे लोग मिले जो कि न्यूअर ड्रग खोजा गया था इसी ट्यूबरकुलोसिस को फाइट करने के लिए, रिफाम्पिसिन, उससे भी वो रेजिस्टेंट हो गए। तो इसका मतलब यही साफ होता है दोस्तों कि यहाँ पे ये बहुत बड़ा चिंतन की विषय है कि भाई बैक्टीरियल जो हम antibiotic ले लेते हैं नॉर्मली कहते हैं ठीक हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे, यार जो हमारे जो नॉर्मल पब्लिक में जो एक मिसकंसेप्शन फैला हुआ है ना दोस्तों कि हम सोचते हैं कि हम antibiotic लेते हैं तो हम ठीक हो जाते हैं, डॉक्टर दवाई देते हैं तो हम ठीक हो जाते हैं, ऐसा नहीं है मेरे दोस्तों। यहाँ पे क्या होता है, जो डॉक्टर होता है वो बहुत सोच समझ के एनालाइज करके डायग्नोस तरीके से करके उसके बाद वो medicine antibiotic लिखता है। वो इसलिए लिखता है ताकि वो पर्टिकुलर बैक्टीरिया को मार सके जिसकी वजह से वो बीमारी हुई है। बाकी जो हीलिंग प्रॉपर्टी होती है वो हमारी खुद की इम्यूनिटी की वजह से होती है, हमारी खुद की बॉडी की प्रॉपर्टी होती है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आखिर हमें क्या करना चाहिए जिसकी वजह से ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस ना हो। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए दोस्तों कि जो डॉक्टर हमें मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, मान के चलिए अगर पाँच दिन के लिए करते हैं antibiotic या फिर दस दिन के लिए करते हैं, तो हमें वो पूरा डोज लेना चाहिए, हमें उस डोज को बीच में मिस नहीं करना चाहिए। प्लस में हम क्या करते हैं कि घर में किसी को कुछ होता है, जैसे नॉर्मल कोई फीवर हो गया किसी वजह से, तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर ने उनको वो दवाई दे दिया होता है, तो अगर सिम, सेम सिम्टम्स वाले किसी और को भी नज़र आता है तो वो उसको दवाई ले लेता है।
दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि डॉक्टर हर एक पेशेंट के को एनालाइज करेगा, उसके अकॉर्डिंग वो दवाई लिखता है। हर एक पेशेंट में ज़रूरी नहीं है कि सेम कंडीशन की वजह से सेम हो, हाँ सिम्टम्स सेम हो सकते हैं दोस्तों। तो अब अब बात आती है कि हम आ, किस प्रकार से अपने आप को ख्याल रख सकते हैं। तो यहाँ पे बात आती है कि हम कभी भी, हमें कुछ भी सीजनल कंडीशन में अगर साइनस हो या फिर नाक बंद हो या फिर दोस्तों गला ख़राब हो या कॉमन कोल्ड हो, तो हमें किसी प्रकार की मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, क्योंकि दो या तीन दिन में हम खुद ही ठीक हो जाएंगे। और अगर हमें रिलीफ जल्दी चाहिए तो काढ़ा जैसे दूध में हल्दी वगैरह मिलाकर हम पी सकते हैं, उससे भी रिलीफ पाया जा सकता है। और अपने इम्यूनिटी को जितना ज़्यादा हम स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं दोस्तों, वही हमारे लिए मेन भगवान ने दिया हुआ ना दोस्तों कि हमारे शरीर के अंदर में इम्यूनिटी पावर, तो वो इम्यूनिटी पावर हमें इसीलिए मिला है ताकि हम किसी बैक्टीरिया से, वायरस से लड़ सकें। और जो हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस होते हैं, तो हमें अपने इम्यूनिटी को बूस्ट करने की ज़रूरत है, ना कि हमें किसी प्रकार की मेडिसिन लेकर और उससे साइड इफ़ेक्ट लेकर और अपने आप को बीमार करने की। होता क्या है, कई बार हम दवाई लेते हैं, इसका साइड इफ़ेक्ट बाद में दिख जाता है और वो बंदा लुढ़क जाता है तो कहता है कि आ, ये तो भगवान ने कर दिया था। ऐसा नहीं है, वो सब हमारी गलती की वजह से होता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा। और आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं। और हाँ, अगर आपने इस चैनल को अभी तक से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।